हेलो फ्रैंज कैसे हैं आप आछ करती कि आप अच्छी होगे आज मैं बनानी करेल के लिए इसके लिए मैंने करेलो को क्यों दोक के नुक्र मिला की सुखा दिया था और उन्हें तेल में भून लिया लिया में है। उसके बाद मैंने दोबारा तेल डाला उसमे गुषल तेल डालने के बाद सोप डाल दिया। पीस के डालो, या साबुद डालो अपनी मर्जी हैं, क्योंकि सब का अपना सब्जी बनाने का अलग-अलग तरीका होता है, मैंने सौप को अच्छे से भूल लिया है, और उसमें डाल दिया था, पिसा हुआ धनिया, पिसा हुआ धनिया तो ऐसी ही बन जाता है, और उसके प्याज डाल दी थी, देखिए, मैंने इसमें अच्छे से प्याज काटके डाल दी है, और प्याजों को भी बहुत अच्छे से भूनाये, प्याज भुन जाने के बाद उसमें हल दी और मेश डाल दी इन दोनों चीजों को भी अच्छे से भून लिया है मैंने और ये सब भुन जाने के बाद उसमें डाल दी करेले और करेलो के बाद हरी मिर्चलम भी काटके मैंने इसमें डाल दी थी करेले ऐसे ही बनते हैं इसके बाद मैं इसमें नमक डाल दिया और खटाई डाल दी थी जो कि मेरी वीडियो डिलीट होगी थी इसे मैं डाल नहीं पाई देखें हमारी करेले देखने में तो बहुत अच्छे लग रहे हैं और महनत की है तो खाने में बेच्छे लगेंगे करेले इस तरह ही बनते हैं और सब की बनाने की अलग अलग तरीके होते हैं वीडियो अच्छे लगे होते लाइक और सब्सक्राइब करना बाई